आज हम बॉलीवुड के एक ऐसे आइकॉनिक विलेन की बात करने वाले हैं, जिनका 90 के दशक में अपना अलग ही खौफ हुआ करता था। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं मुकेश ऋषि की। मुकेश ऋषि एक ऐसा नाम है 90 के दशक में जिनको देखकर ही बच्चे सिहर जाया करते थे। अक्सर ही फ़िल्मों में ये बिल्ला, बुल्ला, टाइगर, टाइसन जैसे नाम वाले गुंडे के रोल निभाया करते थे, जो आखिरी में जैकी श्रॉफ या सलमान खान से खूब मार खाता है। मुकेश ऋषि का जन्म 19 अप्रैल 1956 को जम्मू और कश्मीर प्रांत के कठुआ ज़िले में हुआ। अपने करियर की शुरुआत में मुकेश ने मॉडलिंग की दुनिया से आगाज़ किया, लेकिन उनकी किस्मत तो फ़िल्मों में लिखी थी। उनके कड़क एवं प्रभावशाली व्यक्तित्व ने उन्हें भारतीय फ़िल्म उद्योग के सबसे शक्तिशाली प्रतिष्ठित खलनायकों में से एक बना दिया। इन्होंने अपने फिल्मी सफ़र की शुरुआत 1988 में तेलुगु फ़िल्म शंकराभरणम से अपने फिल्मी सफ़र की शुरुआत की। मुकेश ऋषि ने तेलुगु, तमिल, हिंदी, कन्नड़ एवं पंजाबी फ़िल्मों में अपनी धाक जमाई। हिंदी फ़िल्मों में उनकी एंट्री घातक नाम की मूवी, जिसमें 96 में सनी देओल के सामने वो विलेन बने थे, उस फ़िल्म से हुई। उसके बाद अपने दमदार अभिनय से उन्होंने दर्शकों का दिल जीत लिया। सरफरोश, कुरुक्षेत्र एवं बागी में वो दिखाई दिए। अगर इनकी पढ़ाई की बात की जाए तो गवर्नमेंट कॉलेज सेक्टर 11 चंडीगढ़ से स्नातक होने के बाद मुंबई में दो साल तक काम ढूंढा, लेकिन इनको कोई भी काम नहीं मिला। काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने के बाद इनको मॉडलिंग के छोटे मोटे रोल मिलने लगे। हालाँकि जब ये काम ढूंढ रहे थे और मॉडलिंग की दुनिया में नहीं आए थे, इसके पहले ये मुंबई से काम करने के लिए फिजी चले गए थे। वहाँ पे भारतीय मूल की केसनी ऋषि से इनकी मुलाकात हुई, जो आगे जाके इनकी पत्नी बन गई। अपनी पत्नी केसनी के साथ में मुकेश न्यूजीलैंड चले गए। वहाँ पर ये काम के साथ साथ मॉडलिंग भी करने लगे। बस इनके मॉडलिंग करियर की शुरुआत वहीं से हुई थी। न्यूजीलैंड में इन्होंने सात साल बिताए और ये काफ़ी बुरा वक्त था। मीडिया में ये बात खुद ही कहते हैं। उसके बाद ये वापस मुंबई, भारत लौट आए। यहाँ पे रोशन तनेजा के अभिनय स्कूल में इन्होंने दाखिला ले लिया और धीरे धीरे इनको फ़िल्मों में काम मिलने लगे। दोस्तों, ये थी मुकेश ऋषि की कहानी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें।